Hello my precious friend, welcome back to my channel which is Sanchita quick healthy and tasty. मैं हूं संचिता बेसरा और एक नई रेसिपी लेकर किचन में आ गई हूं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है पका हुआ कटहल। आज हम पका हुआ कटहल का पीठा बनाएंगे। कच्चे कटहल का रेसिपी जब मैं आप लोगों के साथ शेयर किया था तब आपने देखा था हमारे घर पे एक कटहल का पेड़ है। कच्चा कटहल जितना खाना था उतना हमने खा लिए और बाकी सब कटहल को पकने के लिए रख दिए थे और उन्हीं में से ये है एक कटहल। क्योंकि कटहल बहुत बड़ा होता है इसलिए फ्रूट के जैसे जितना खाना होता है हम लोग खा लेते हैं। इसके बाद बचा हुआ कटहल को हम बोड़ा यानी कि स्वीट बोड़ा बनाते हैं या फिर इस तरह का पीठा बनाकर खाते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो पके कटहल से हम बीज को निकाल रहे हैं। बीज का भी रेसिपी मेरे चैनल में है, इस वीडियो की एंड स्क्रीन या फिर आई बटन में डाल दूंगी, वहाँ से आप जाकर देख सकते हो। इस बीज को निकाल के अच्छे से धो के धूप में सुखाने के बाद इसको हम पकाते हैं। कैसे पकाते हैं ये वाला रेसिपी आप ज़रूर देखना, मैं आशा करूंगी आप सभी को अच्छा लगेगा। ये देखिए बीज को हम निकाल रहे हैं और बीज के साथ एक पतला एक लेयर होता है उसको भी निकालना पड़ता है। वो अगर रह जाए तो आपका पेट गड़बड़ कर सकता है, इसलिए उसको भी आप निकालिए। ये देखिए अच्छे से इसको साफ करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आपका पेट गड़बड़ हो जाएगा। अच्छे से निकाल लेने के बाद ग्राइंडर में इसको डाल दिया है। अब इसका पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमने अच्छे से ग्राइंडर में इसको पीस लिया है। ये देखिए ये थोड़ा दिख रहा है लेकिन बहुत सारा पीठा बनकर तैयार होगा। एक बर्तन में इसको निकाल लिया है। अब इसमें हमको देना है शक्कर। कटहल जितना मीठा है उसके हिसाब से आपको शक्कर देना है। ज़्यादा मीठा है तो कम शक्कर दीजिए, कम मीठा है तो ज़्यादा शक्कर दीजिए। और इसमें हमको देना है हफ कटोरी के जैसा सूजी, हफ कटोरी के जैसा चावल का आटा और हफ कटोरी के जैसा मैदा। आप चाहो तो यहाँ पे मैदे के बदले आटा भी दे सकते हो। लास्ट में इसमें हम देंगे थोड़ा सा नमक, दो से तीन पिंच के करीब नमक देने के बाद अब इन सारे चीज़ों को एक साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आज सिर्फ कटहल का पीठा नहीं, बोड़ा भी मैंने बनाया है, लेकिन बोड़ा वाला रेसिपी आप लोगों के साथ पहले मैंने शेयर किया है, इसलिए बोड़ा वाला रेसिपी आप लोगों के साथ मैं आज शेयर नहीं कर रही हूँ, सिर्फ पीठा का रेसिपी शेयर कर रही हूँ। अब एक तवा लेंगे, तवा को अच्छे से गर्म कर लेंगे और उसमें हमको देना है सौंफ। सौंफ को थोड़ी देर भून लेंगे, इसके बाद सौंफ का पाउडर बना लेंगे। यहाँ पे मैंने हफ चम्मच से थोड़ा सा कम सौंफ लिया है, अच्छे से इस तरह से भून रहे हैं। इसके बाद इसका पाउडर बनाएंगे और आप चाहो तो इसमें थोड़ा सा नारियल काट के भी दे सकते हो, तो पीठा का स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सौंफ का दरदरा पाउडर हमने बना लिया है। हल्का हल्का सौंफ हमने रख दिया है, वो मुंह में लगेगा तो अच्छा लगेगा खाने में, इसलिए सौंफ को अच्छे से मिक्स कर रहे हैं बैटर में। सौंफ को बैटर में अच्छे से मिला लेने के बाद 15 टू 20 मिनट्स के लिए इसको साइड में रख देंगे, क्योंकि इसमें सूजी है, सूजी फूल कर डबल हो जाएगा। 20 मिनट्स के बाद इसमें हमको देना है बेकिंग पाउडर। मैंने यहाँ पे हाफ चम्मच से थोड़ा कम बेकिंग पाउडर लिया है। बेकिंग पाउडर को दे के अच्छे से मिलाएंगे और पीठा बनाना स्टार्ट करेंगे। बैटर को बहुत ज़्यादा पतला या फिर गाढ़ा नहीं बनाना है। ये देखिए, आपका बैटर एकदम ऐसा होना चाहिए। पतला हो जाएगा तो पीठा नहीं बनेगा और गाढ़ा हो जाएगा तो पीठा मोटा बनेगा, फट भी सकता है। इसलिए मैंने आप लोगों को जिस तरह का दिखाया है उसी तरह का आप बैटर बनाना। इसके बाद तलने के लिए यहाँ पे हमने कढ़ाई में तेल ले लिया है और ये देखिए, आप देख सकते हैं एक एक करके सारे पीठा को हम बना लेंगे। एक साइड तलने के बाद दूसरे साइड को भी तल लेंगे। इसी तरह की नई नई रेसिपी देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करते वक्त पास में जो घंटी है यानी कि नोटिफिकेशन बेल, उसको ऑन करके ऑल पे क्लिक कर दे, जिससे कि जब भी मैं कोई नई रेसिपी बनाऊंगी आपके पास नोटिफिकेशन जाएगा और सबसे पहले आप मेरी नई रेसिपी को देख पाएंगे। तो यहाँ पे एक पीठा एकदम रेडी है। थोड़ा सा दबा कर देख रहे हैं अंदर पका हुआ है या नहीं। अंदर सख्त लग रहा है, मतलब पीठा अच्छे से पका हुआ है। अब एक एक करके सारे पीठा को इसी तरह से तल लेंगे। बहुत ही इजी है, सभी बना सकते हैं। आप भी इस रेसिपी को देखने के बाद इसी तरह से Jackfruit Pitha यानी कि कटहल का पीठा घर पे ज़रूर बनाइए, खाइए और मुझे कमेंट के द्वारा ज़रूर बताइए ये रेसिपी आप लोगों को कैसा लगा, पका हुआ कटहल का पीठा आपने घर पे कैसा बनाया। और ये रेसिपी अगर आपको बहुत अच्छा लगे तो अपने friends एंड फैमिली के साथ इस रेसिपी को ज़रूर शेयर करें, जिससे वो भी कटहल का पीठा बनाकर खा पाए। Thank you so much friend, मेरी पूरी रेसिपी, मेरी पूरी वीडियो देखने के लिए इस वीडियो की एंड स्क्रीन या फिर आई बटन या फिर डिस्क्रिप्शन में कटहल के बीज का सब्जी मैंने किस तरह से बनाया है उसका लिंक डाल दूंगी और रॉ कटहल यानी कि कच्चा कटहल का रेसिपी भी मैं डाल दूंगी, वहाँ से आप ज़रूर देखना। आशा करूंगी सभी रेसिपी आप सभी को बहुत अच्छा लगेगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको मेरी रेसिपी कैसा लगता है। यहाँ पे आप देख सकते हो एक एक करके कितना बढ़िया फूल कर पीठा बनकर तैयार हो रहा है। मेरी रेसिपी फॉलो करके आप घर पे कटहल का पीठा बनाएंगे तो आपका पीठा भी ऐसा फूला हुआ मोटा मोटा बढ़िया पीठा बनकर तैयार होगा। आप लोगों के साथ फिर जल्दी मुलाकात होगी quick healthy and tasty recipe के साथ। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे आप लोगों को दिखाने के लिए सिर्फ पाँच ही पीठा सजाया है, लेकिन बहुत सारा पीठा मैंने बनाया है। घर पे बहुत सारे लोग हैं, वो लोग खा रहे हैं। आप लोगों के लिए सिर्फ ये पांच पीठा मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। आप लोगों के साथ फिर जल्दी मुलाकात होगी quick healthy and tasty recipe के साथ। Thank you.